और हम इस वक्त रेकाल हैं कि तीन सो फूट की बिलंदी पी ओड़ रहे हैं अस्वाम अलेकम मेरा नाम है आसे मुराब देख रहे हैं ट्रेवल अफेर्स मैं माल्टा के टूर पर हूँ और माल्टा सीरीज की अगर आपने पहली व्लॉग देखी है तो आपने देखा होगा किस कदर खुबसूरत है सदरन यॉरप का ये चोटा सा कंट्री और अब मैं इसकी दूसरी एपिसोड जो है वो शूट करने जा रहा हूँ और इसमें मेरा प्लैन है कि मैं जाओ जो यहां का कैपिटल है वालटा और इसके लावा यहां का बहुत ही खुबसूरत और आइकॉनिक आइलंड है जिसका नाम है कुमीनो तो कुमीनो आइलंड जाएंगे और इसके कैपिटल को विजिट करेंगे और उसके इलावा मेरा कुछ पैरा सेलिंग का भी प्रोग्राम है एक बहुत ही जबरदस किसम की एडवेंचर है और स्पोर्ट्स भी है साथ में तो यह सब चीज़ें करेंगे तो उबीद करते हैं क करेंगे मारे साथ बहुत है अच्छा जी हम आया है इस वक्त एक जगह पर यहां से हम यहां से फैरी चलती है और फैरी जाएंगी कोमीनो आइलेंड के लिए वैसे तो मुख्तलिफ यहां के जगों के लिए फैरी चलती है यहां का जो फेमस आइलेंड एक दूसरा है उसका नाम है गोजो लेकिन कोमीनो की खास बात यह है कि यह इन्हाबिटेट नहीं है तो यह टूटली नैच्रल है और कुमीनो के लिए फैरी हम यहां से लेंगे और कुमीनो की तरफ जाएगे बहुत सारी डिफरेंट कंपनीज की जो फैरी है वो यहां से चलती है और हर आदे घंटे के बाद एक फैरी चलती है तो आप किसी भी फैरी के साथ जा सकते हैं उसी टिकेट के अंदर और किसी भी फैरी के साथ वापस आ सकते हैं कुमीनो आइलेंड जाने के लिए फैरी की प्राइस है 15 योरो हम पहुंच चुके हैं जी इन उस जगा पर जहां पर हैं गारें पानी के अंदर ही यह फॉर्मेशन बन चुकी है और बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में यह मुंदर यह सामने आप देख रहे हैं कितनी तेजी से जो है वो पानी टकराता है इनके साथ आके और कटाव पैदा करता है इसके अंदर इंटरस्टेंग अच्छा दोनों कलर्स बिल्कुल डिफरेंट हैं ब्लू और यह जो खाकी कलर है इस पहाड का बहुत जबर्दस रखता है यह देखना में जी जी से जाड बतेज में उड़ेंगा में जी Yani कर दो सका है कर दो बहुत तेज धूब है जी लेकिन बड़ी अच्छी जगाई है बड़ी खुश्कबार जगाई और यॉरप का यॉरप कॉंटिनेंट का ये हिस्सा लगता नहीं है अगर आप इसके लांड्सकेप की दरफ देखें लो ये बिलकुल एक छोटी सी पहाड़ी है जहां पे रिस्वक्त हमें उतारा है और इसके ऊपर जैसे आप देख रहे हैं ये चोटे चोटे स्टाल्स हैं जिसके ऊपर कुछ डाइविंग के समान और कुछ एक्स्ट्रा जो बेदिंग के कपड़े आपको मिल जाएंगे इसके इल ये है जी इस अल अपर और और नीचे ये बहुत ही फुक्सूरत लगों में बहुत फुक्सूरत है ये देखने में बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है इसका पानी का कलर दो मालता जो है वो यॉर्पियन यूनियन का रुक्न है और यहां पर यूरो चलता है साल 2019 में 2.7 मिलियन विजिटर्स ने मालता का विजिट किया करोना के दिनों में ये नंबर कुछ कम हुआ लेकिन साल 2022 में 2 मिलियन विजिटर्स ने मालता का विजिट किया और एक अंदाजे के मताबक साल 2018 तक जो टूरिजम की मद में जो आमदन है यहां की वो 3.3 बिलियन डालर्स तक पहुंच जाएगी पानी का कलर उसकी शिफाफियत देखकर बिलकुल ऐसे लगता है जैसे कोई बहुत बड़ा स्वेमिंग पूल है यह जो 80's के किड़्ज है उनके लिए मेरे पास एक तोफा है इस जगा का नाम है पापाई विलिज और पापाई विलिज येकिनन पापाई दी सेलर मैन के नाम के उपर यह विलिज बनाया गया है अग्षली यहां पर हॉलीवुड की एक मुवी की शुटिंग हुई थी और यह इसका सेट है और यह 1980 के अंदर यहां पर शुटिंग हुई थी और उसके बाद से इस विलिज को ऐसे ही रखा गया है और यह एक थीम विलिज है यहां पर आप जा सकते हैं पोर्ट के जरीए इसकी एक्सेस है, बहुत खुबसूरत पिले जाए जहाँ अगर आपका कभी अगर माल्टा आना हो तो इसको जुरूर विजिट करें, ये इन्होंने सब कुछ वैसे ही रखा हुआ और और आपको यहाँ गूमते परते दिखाई देंगे तो इस इसकोई इंटरस्टी तो इसकोई इंटरस्टी तो सी दिस अलोग माल्टा में हैं बहुत गर्मी और गर्मी को दूर बगाने के लिए हमें सो खड़े हैं अएक जूस प्यूस के वट और हमने लिए पिछ जूसे लिए और अभी हम आंपिए तो अभी हैं का अजानक के प्लान करें सब तो इसका तो भूख उसका मुझे नहीं करेंगे आज आज का शाम नेमरेबल हो जाएगा मैं आया हूँ मिलीहा बीच के उपर और मिलीहा बीच से हम करेंगे पैरा सेलिंग पैरा सेलिंग एक बड़ा जबर्दस एडवेंचर है अगर आप कभी बाल्टा आएं या किसी भी जगह पर अगर आपको इसका मोका मेले तो इससे जरूर एक दफा ट्राई करें यह बड़ी मज़े की चीज है चीज समंदर के वर आपको ऐसे पुबारे के साथ बान के सैर करा ही जाएगी तो आज हम बेसे अडवेंचर को करने के लिए जा रहे हैं तो लेट्स को विद आस पैरा सेलिंग लिए आपको बोट में बठाकर खुले समंदर की दिरफ ले जाते हैं और उसके बाद बोट को यह घुमाते रहते हैं एक दाइरे की शकल में और ऐसे ही आपको राइड मिलती है इसकी और मेरे साथ इस सफर के अंदर मेरे जो बड़ी हैं वो होंगे मलिक अद ही कैना जिए मेरे समा इस नहीं सबराण के उसके जी आपके हैं मेरे सी मेस काई बड़े उसकी मेरे मेरे लाए जया है घड़ार जू। है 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 हलो और हम में स्वक्त मैं रेकाल है तेन सव फूट की पलंदी पी ओड़ रहे हैं लेकर अच्छा एक्स्पेरियंट रही है कर दो रहे हैं मेरी बैक साइट पर जो आप बॉक्टे देख रहे हैं इसका इसका कुईन अफ इंग्लेंड ने किया था 2015 गे अंदर और यह कॉमन वेल्थ बॉक्टे है और इसके अंदर माल्टा की बहुत ही इंपॉर्टन्ट जो यहां पर हैं यहां पर माल्टा की पार्लिमेंट की बिल्ड है और इसके लावा बहुत सारी दूसरी इंपॉर्टन बिल्डिंग की हैं यह बहुत ही हिस्टोरिकल जगह जी और आज हम इसका टूर करेंगे और आपको बतायेंगे कि यहां पर लाइफ आज के दिन कैसी है देखने से यह लगता है जैसे आप घूम रहे हैं इटली के किसी शहर के अंदर यानि मिलान में या रोम के अंदर और अवनसली इस पूरे कंट्री के अंदर जो इन्फूनस सबसे जादा जिस किसी दूसरे कंट्री का मैंने देखा है वो है इतली यहां पर इतालियन टोरिस्ट भरे बुड़े हैं और आपको जगा जगा पर ये नजराएंगे अवी हाहा जिसे प्लित Catholic March Malta is a beautiful place, there are some fun see here, and a beautiful place everywhere So you're from Italy right? No, Nepal Naewbaul Right, but italy itself is very beautiful and sunny and it has good beaches, i mean, amそhistophatiques the world's famous beaches Ok so why would you come to Malta okay all right because we love right so perfect it's the perfect place perfect thank you so much this is my back set you can see the building today is Malta Republic it's recently revealed that it was in 2015 जादरा केंट खुछाए कि आखिर जिस ने इस अमुल्क को जिसने कॉलनाइज किया है उसका नाम है बरतानिय और बरतानियां के इंफुलॉंस की वज़े से यहां पर जो सबान सबसे ज़ादा बोली जाती है आफ्टर माल्टी लंग्विच वो है इंगलिश तो अगर आप ब लिगीनन कोई मसला नहीं होगा तकरीबन हर बंदा इंगलिश बोलता है समझता है और जगा जगा आपको यहां पर बिलकुल पाकिस्तान की तरहां जो साइन बोर्ड हैं और एवन दुकानों के बाहर भी जो एड्स बगरा लगे वह तो वो सारे इंगलिश के अंदर ही हैं तो किम्मिनिकेशन का कोई मसला आपको यहां पर नहीं होगा अचा है एक इंट्रस्टिंग जो फैक्ट है इसके बारे में हिस्टोरिकल फैक्ट वह यह है कि माल एक बहुत ही छोटा सा जिजीरा है इन अमिडल ऑफ ती ओशन लेकिन आटमन एंपायर इसको अभी फटा नहीं कर सकी यानि सुल्तान सुलिमान जो जब उनके दौर के अंदर समझे जाता है कि जो आटमन एंपायर है वो बिलकुल अपने अरूच के ओपर थी तो वो भी उन दूसरी जंग एजीम शुरू हुई उस वक यहां पर बरतानवी राज था तो यह इस हवाले से आप इन हमारे भाई भी कह सकते हैं क्योंकि यह वी एक कॉमन वेल्थ कंट्री है लेकिन बाहरहाल दूसरी जंग एजीम को दरान जी माल्टा को तकरीबन फ्लैट कर दिया था जो एक्सेस पावर्स थी यानि जर्मन और जो इटालियन एर फोर्स थी वो इसको चूंकि यह एक ब्रिटिश एर बेस थी इसलिए यहां पर बहुत ज़्यादा बंबारी वो करते थे और इसका बहुत बुरा हाल था टाइम ज से गूड़ाइ टू माल्टा यह जो हमारा मल्टा का टूर हो यहां पर अथी के लिए खत्म है लेकिन मेरी लेस्ट के अंदर आड़ फिके ह rozp यहां बहुत अच्छा कंट्री है और विजिट के लिए मेरा मेरी तरफ से फुली रिप्मेंड़िड़ है आप यहां पर फैमिली के साथ भी आ सकते हैं सिक्यूर्टी का कोई मसला नहीं है बहुत अच्छा अच्छी मेमरी जह हैं वो यहां समय लेके जा रहे हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें बहुत शुक्रिया अपना ख्याल रखिएगा अल्ला आपस् सब्सक्राइब करेंगे खाल टाइब करेंगे जापको यहां समय भापस्छाइब करेंज चैनल की हैं तक मैं पस्याल क्रिष्टी मेरश नहीं है झाल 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 झाल